Good evening. UP board exams 2021 के सभी छात्रों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। सोशल मीडिया पर एक खबर बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है कि कोरोना संक्रमण के चलते, पंचायत चुनावों के चलते यूपी बोर्ड द्वारा 2021 की बोर्ड परीक्षाओं को रद्द कर दिया गया है। हालाँकि अभी थोड़ी देर पहले ये न्यूज़ आई है कि सीबीएसई बोर्ड ने तो हाई स्कूल की परीक्षाओं को रद्द कर दिया है और इंटरमीडिएट की परीक्षाओं को पोस्टपोन कर दिया है, लेकिन यूपी बोर्ड के बारे में ऐसी कोई ऑफिशियल खबर नहीं है। तो फिर इस वायरल सच, वायरल खबर का सच क्या है? क्योंकि ऐसी खबर वायरल होने का अर्थ है कि जो बच्चे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनकी तैयारी प्रभावित होगी। उनके मन में बड़ा अजीब सा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो गया है कि क्या परीक्षाएँ सचमुच में रद्द हो गई हैं, परीक्षाएँ होंगी भी या नहीं होंगी, तो फिर पास कैसे किया जाएगा, मार्क्स कैसे मिलेंगे, ये तमाम तमाम प्रश्न उनके मन में आ रहे होंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सच क्या है। ये जानकारी अपने सभी मित्रों को, साथियों को शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसके बारे में अवेयर हो जाएं और उन्हें भी सच्चाई की जानकारी मिल जाए। तो ये खबर है नई दिल्ली से और ये आज की ही खबर है 14 अप्रैल की। नए साल की शुरुआत में कोरोना महामारी का कहर थम गया था, जिसकी वजह से सभी राज्यों ने स्कूल खोल दिए और सामान्य रूप से बोर्ड परीक्षाएं करवाने का प्लान बनाया। लेकिन अब हालात बेकाबू हो गए हैं, जहां रोज़ाना एक लाख अस्सी हज़ार के करीब नए मरीज सामने आ रहे हैं। इसके अलावा मौत का आंकड़ा भी तेज़ी से बढ़ रहा है, जिस वजह से कई राज्यों ने अपने यहाँ बोर्ड परीक्षाएं अस्थायी रूप से स्थगित कर दिए हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर एक दूसरी अफवाह फैलाई जा रही है और वो ये कि यूपी में, उत्तर प्रदेश में बोर्ड परीक्षाओं को पूरी तरह से रद्द कर दिया गया है। तो आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर एक पोस्ट वायरल हो रही है जिसमें एक अखबार की कटिंग शेयर की गई है। इस खबर की हेडलाइन में लिखा है, नहीं होगी यूपी बोर्ड परीक्षा, सबको अच्छे नंबर से पास करेगी सरकार। खबर के साथ बाकायदा यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ की तस्वीर भी लगी है। छात्रों को लग रहा है कि कोरोना के चलते सरकार ने ये फैसला लिया है, इस वजह से वो तेज़ी से इस खबर को वायरल भी कर रहे हैं, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर। तो ये है देखिए वो कटिंग, वो VIRAL NEWS।
न, नहीं होगी यूपी बोर्ड परीक्षा, सबको अच्छे अंकों से पास करेगी उत्तर प्रदेश सरकार। और देखिए इसमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की फ़ोटो भी लगी हुई है। लेकिन जब इसकी पड़ताल की गई तो इंटरनेट पर ऐसा कुछ नहीं मिला है। कोरोना और पंचायत चुनाव के चलते यूपी बोर्ड ने परीक्षाओं को आगे ज़रूर बढ़ाया है। अब यूपी बोर्ड की परीक्षाएं मई में होंगी, जो कि पहले 24 अप्रैल से शुरू हो रही थी। तो इस तरह से ये जो खबर है ये बिल्कुल गलत है। परीक्षाएं कतई रद्द नहीं हुई हैं। अखबार की कटिंग को आप ध्यान से देखेंगे तो उसकी हेडिंग में दो पंच हैं। आमतौर पर जब बड़े अखबार हेडिंग में दो पंच लिखते हैं तो बीच में कॉमा का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इस अखबार में ऐसा नहीं हुआ है। ऐसे में साफ है कि ये फ़ोटो एडिट की हुई है। छात्रों से अपील है कि वो अफवाहों में ना आए, बल्कि परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तैयारी करें। तो इस तरह से ये जो खबर वायरल हुई है ये खबर बिल्कुल गलत है। बोर्ड परीक्षाओं को कतई रद्द नहीं किया गया है। हाँ, यूपी बोर्ड परीक्षाओं को अप्रैल की बजाय मई में कराने की तैयारी है। तो इस जानकारी को अपने साथियों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। जैसे आपने उस खबर को वायरल किया था कि एग्ज़ाम्स नहीं होंगे, तो वैसे ही इस जानकारी को भी वायरल कीजिए कि वो खबर गलत थी, एग्ज़ाम्स होंगे। इसलिए आप अपनी तैयारी जैसे कर रहे थे वैसे ही करते रहें। किसी प्रकार की कोई अफवाह में ना आए, कोई कंफ्यूजन मन में ना रखें। ये बात बिल्कुल साफ है कि परीक्षाएं होंगी। Okay, thank you.